नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक प्लीज़ अवश्य करिए। आज हम बात करते हैं SIV कन्वेंशनल लोको में जो हमारा स्टैटिक कन्वर्टर है, अगर वो स्टार्ट नहीं होता है तो हम क्या trouble shooting करेंगे। तो शुरुआत में SIV फिटेड जब हमारा कन्वेंशनल लोको है उसमें हम क्या करेंगे कि B L D J on करेंगे और B L R D J को प्रेस करेंगे। जब हम ये करेंगे उस समय हमारे एल एच डी जे की बत्ती तुरंत क्या होगी, बुझ जाएगी। एल एच डी जे की बत्ती बुझ जाती है और हम B L R D J को तुरंत छोड़ देते हैं। और B L R D J छोड़ने के लगभग 12 सेकंड बाद, यानी डी जे लगने के लगभग 12 सेकंड बाद हमारी SIV start हो जाती है। और SIV जब स्टार्ट होती है तो उसके साथ जो आगजलियाँ डायरेक्ट जुड़ी हैं, पांच आगजलियाँ, वो चलेंगी और अगर हमने B L V M T on कर रखा है तो तीनों ब्लोअर भी साथ में चलेंगे। अब बात आती है कि जब एल एच डी जे की बत्ती बुझी उसके बाद 15 सेकंड तक हो गया, लेकिन आगजलियों की आवाज़ नहीं आई, इसका मतलब SIV start नहीं हुआ। तो सबसे पहला काम हम करेंगे कि आफ्टर 15 सेकेंड हम क्या करेंगे, डीजे, डीजे को खोलकर दोबारा डीजे लगाएंगे। यानी एक बार हम डीजे को बीएलडीजे से दोबारा खोल देंगे और वापस बीएलआरडीजे से डीजे क्लोज करेंगे और उसके बाद वेट करेंगे कि SIV start हो रही है कि नहीं हो रही है। अब अगर SIV start नहीं हो रही है तो SIV का सर्किट आप लोगों को हमने SIV वाली डीजे क्लोजिंग सर्किट में बताया कि सबसे पहले CCINV fuse लगा होता है, उसके बाद जो पुरानी सर्किट थी उसमें BL की का अनलॉक, BLVMT का नॉर्मली क्लोज, और दूसरा रास्ता हमारा QSVM का होता है नॉर्मली ओपन इंटरलॉक, जो कि BLVMT on करने के बाद दो सेकंड बाद लगता है। फिर QV60 का NCI होता है और उसके बाद हमारे SIV में करंट पहुंचती है। चूँकि दोबारा डीजे लगाने के बाद भी SIV start नहीं हुआ है, अब हमको trouble shooting करनी पड़ेगी। तो हम क्या करेंगे कि BL की को दो चार बार ऑपरेट करेंगे और बी एल की को ऑपरेट करना है, इसका मतलब डीजे हमको पहले खोल देना है, फिर बी एल की को दो चार बार ऑपरेट करके देखेंगे और B L V M T को भी दो चार बार ऑन ऑफ करके देख लेंगे। ठीक है, यदि इससे भी नहीं हुआ तो अब उसके बाद डीजे क्लोज करेंगे और SIV पर जाकर OHE का वोल्टेज देखेंगे कि OHE range में है कि नहीं। ये साढ़े सोलह से इकतीस के वी होना चाहिए। ठीक है, अगर ये है तब तो हम दूसरी trouble shooting करेंगे और रेंज में नहीं है तो हम TLC से बात कर लेंगे। अगर ये रेंज में भी है फिर भी SIV नहीं स्टार्ट हो रहा है तो अब हम CCINV fuse को चेक करेंगे। और फ्यूज को चेक करने का आप तरीका जान रहे हैं, डीजे ओपन किया जाएगा, पेंटो लोअर किया जाएगा, आईपी का क्लोज किया जाएगा, HBA को जीरो करके CCINV fuse को चेक किया जाएगा। अगर ये मेल्ट है तो इसको चेंज कर दिया जाएगा और अगर दोबारा ये मेल्ट हो जाता है तो होबा को ऑफ करके हम इसको फिर से चेंज कर देंगे। उसके बाद फिर से हम डीजे क्लोज करेंगे और L S C H B A बुझने का इंतज़ार करेंगे। और अगर SIV अभी भी नहीं स्टार्ट हो रही है तो इस बार हम B L V M T on करके डीजे क्लोज करेंगे या डीजे क्लोज करने के बाद B L V M T on कर देंगे और Q S, Q S V M relay को चेक करेंगे। क्या इसमें चेक करेंगे? इसका इनर्जाइज होना। अगर ये इनर्जाइज है तब तो ठीक है, लेकिन अगर ये इनर्जाइज नहीं है तो हम CCA fuse को भी चेक करेंगे, क्योंकि SIV के ऑक्सिलरी कंट्रोल सर्किट में जो CCA fuse है उसी के रास्ते से BLVMT के द्वारा और डीजे के NOI के द्वारा QSVM relay को सप्लाई मिलती है। तो इसलिए CCA fuse भी हम चेक करेंगे और अगर ये फ्यूज मेल्ट है तो इसको बदल देंगे, दोबारा मेल्ट होता है तो होबा ऑफ करके बदल देंगे। लेकिन अगर CCA fuse सही है तो हम QSVM relay को इनर्जाइज हालत में वेज करेंगे। और जब QSVM relay को इनर्जाइज हालत में वेज किया जाता है तो एक सावधानी रखी जाती है कि जब भी हम डीजे क्लोज करेंगे तो BLVMT on करके ही डीजे क्लोज करेंगे। ये एक सावधानी रहती है।
अब अगर Q S V M relay भी इनर्जाइज है पहले से, उसके बाद नहीं SIV में करंट पहुंच रहा है, तो हम क्यू वी सिक्सटी रिले जो है उसका जो एन सी आई है, एन सी आई को हम क्या करेंगे, क्लीन करेंगे। फिर भी नहीं सफलता मिलती है तो हम होबा को ऑफ करके एक बार कोशिश करेंगे। उससे भी नहीं होता है तो हम आईपी का क्लोज करेंगे और एच बी ए जीरो पर करेंगे और लगभग तीन मिनट बाद फिर से कोशिश करेंगे। तब भी नहीं होता है तो एक बार हम कैब चेंज करके भी ट्राई कर लेंगे कि कैब चेंज करके अगर हमको सफलता मिल जाती है तो ठीक है, और इससे भी नहीं सफलता मिलती है तो हम टीएलसी को सूचित कर देंगे। तो इतने तरीके से अगर SIV हमारी नहीं स्टार्ट होती है, इसकी trouble shooting करेंगे। अब एक चीज़ ये भी हो सकता है कि जैसे हम ब्लॉक सेक्शन में खड़े हों, किसी कारण से SIV हमारा बंद हो गया हो, दोबारा स्टार्ट ना हो रहा हो, तो इन सीरियल वाइज हम trouble shooting करेंगे। और अगर नहीं सफलता मिलती है और हमको ब्लॉक सेक्शन क्लियर करना है तो ब्लॉक सेक्शन क्लियर करने के लिए अगर एम आर प्रेशर है तो C C I N V fuse को हम क्या कर देंगे, ढीला कर देंगे। और फर्स्ट नाच की ट्रिपिंग से बचने के लिए जो हमारे पास H V S I one and two switch है, इसको हम तीन पे करेंगे और पांच नाच पर ब्लॉक सेक्शन क्लियर कर लिया जाएगा। अगर H V S I one two को थ्री पे हम नहीं करेंगे तो फर्स्ट नाच की ट्रिपिंग मिल जाएगी, क्योंकि Q V S I one और Q V S I two तो पिकअप होगा नहीं क्योंकि SIV चल नहीं रहा है। और छठा नाच लगाएंगे तो हमको क्यू एक सौ अट्ठारह के ऊपर ट्रिपिंग मिल जाएगी, क्योंकि वहाँ ब्लोअर हमारे जो ब्लोअर का एन ओ आई है वो नहीं लगेगा, क्योंकि B L V M T भी हम क्या करे रहेंगे, खोले रहेंगे। तो इसलिए हम पांच नाच पर गाड़ी चलाएंगे, C C N V fuse ढीला कर देंगे और B L V M T को भी हम ऑफ रखेंगे और पांच नाच पे हम गाड़ी चला लेंगे। जो नया वाला SIV का है सर्किट, उसमें इस बी एल और B L V M T की जगह एक Q S V M relay का ही एन सी आई लगा है। नए वाले सर्किट में ये हट गया है कि एक क्यू एस वी एम का एन ओ आई लगा है जिसमें दो सेकंड का टाइम डिले है और एक क्यू एस वी एम का एन सी आई लगा है। तो चाहे ये वाली सर्किट हो या वो वाली सर्किट हो, हम इसी हिसाब से हम trouble shooting करेंगे अगर हमारा SIV start नहीं हो रहा है।
एक और कंडीशन आता है कि SIV हमारा स्टार्ट हुआ लेकिन SIV के अंदर कोई फॉल्ट हो गया, जिसको कि इंटरनल फॉल्ट बोलते हैं, या SIV से जो सप्लाई बाहर मिली जिनसे हमारे ऑक्सिलरी और हीटर वगैरह चलते हैं, उनमें अगर कोई ख़राबी हुई, उसकी वजह से SIV में जो एक्सटर्नल फॉल्ट हुआ है, तब हमारी Q S I T relay energise होती है, जिससे कि Q S I T relay का N C I M T D J branch पे खुलेगा और डीजे को ट्रिप कराएगा। साथ ही पायलट लैंप पे L S S I T का लैंप जल जाएगा और जब हम SIV पर जाएंगे तो वहाँ इंटरनल फॉल्ट या एक्सटर्नल फॉल्ट का लैंप भी जलेगा। वो दूसरी कंडीशन हो गई कि SIV एक बार स्टार्ट हुआ है लेकिन SIV के अंदर इंटरनल फॉल्ट या एक्सटर्नल फॉल्ट हो गया है, इस वजह से डीजे ट्रिप किया है। तो उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में उसकी trouble shooting की जाएगी कि SIV में अगर इंटरनल फॉल्ट या एक्सटर्नल फॉल्ट होता है तो कैसे trouble shooting करेंगे। Thank you.